hi friends welcome back to all of you in all of our channel today we will discuss about the single trailing and the double trailing in size so start करते है single trailing से single trailing means होता है अगर आपको data set में किसी एक value को hold करना है and hold करके उस value के उप़र सिफ उस variable के ऊपर आपको work करना है so we use single trailing single trailing को use कहने के लिए आप अगर जो symbol होता है एक बार लगा होगे ठीक है और double trailing means होता है जब आपका जो data है data set में जो बना हुआ है वो बहुत जादा है but in the single line एक line में आपका data है ठीक है उसको आपको pattern wise sequence wise output में लेकर आना है बट वो single line में नहीं आना चलिए वो step by step आना चलिए sequence में आना चलिए उसके आप generally double trailing का use करते हो जो कि double double add the rate का हम use करते है ठीक है तो सबसे पहले start करते है program single trailing का single trailing के लिए start करने से पहले दो condition होती है कि यह जब तक कंडिशन जो जिस भी हम variable के पर लगाएंगे वो हमेशा satisfy होनी चाहिए यह true हो नहीं चाहिए तब वो execute हो पाएगा code ठीक है अगर वो true नहीं होगा तो execute नहीं हो पाएगा code ठीक है single trailing हम मेशे हम अपने first variable of the code में लगारते हैं मिल्च आपका first variable है उससे में आप single trailing का use करते हो वो आपके first variable को hold करके रखता है till the if condition gets satisfied this is all about single trailing now let's check the program so first of all एक dataset तयार कीजिए suppose test then input input like type आए है अब यहां पर यह जो मने लगाया है add the rate इसका means यह इस variable को type type के variable को hold करके रखता है इसलिए मने हाँ पर single trailing लगाया है means add the rate लगाया है ठीक है हमेश्या and of this variable के बाद लगाए लगाया means यह इस variable को hold करके रखते है जो भी values होंगे ठीक है इसे over करने के बाद next time input बनाएंगे है input other variable है जैसे की name amount next time cards में आप value आज़ने से और अगाया तो इसको आप control एक तीज़िए and just copy it so यह आपका data आगया okay so this is type these are type this is name and name में मुझे चाहिए की 15 digit तक की name आपने चाहिए तो में आपका 3 dot करते है this is amount and this is your salary now if I run this code so I will get type name amount and salary but single challenge में होता है कि हमें एक variable को fold करना है जब तक if condition satisfy ना होता है अगर वो surface है okay तो then delete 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 कर दो ठीक है so abh यह run होगा abh देखिए नहां पर जितनी भी surface आपर इंट्रस तक की delete हो गई and just freeway रह रहाए तो थाप होगी आपका freeway नाम की आपका ॉप्रेवे नाम की अंट्रस में ने dot 3 dot लिखा था and then name आपका amount रहे है सबस्क्राइब तर सब्क्राइब करेंगे हैं इक मेरे पास एक लुर्याएबु और थे जूत लोगए पूर्याइबल को ताकि वो hold कर सके values को जब तक की इप condition satisfy ना होगा जैसे आपके condition satisfy हो जाएगी आगे की variables को check करेगा name print करेगा, amount print करेगा यहाँ पर आपको देदे सकते हो तो इसको print करेगा तो इसके लिए आप single-tilling को use करेगा अगर आपको किसी एक variable की ओपर खेने अपके जतेक इप condition satisfy में हो जाएगी Run Menu होगा जैसे condition satisfy हो यहीँ तो आपको कuishRat के था फिप शनी सकतर रिसको पर खेए cycle जब टुकीऊ family UA थे więc वाज about that thing slow अब हम बार फट्रेट में डबल्ट्रेलिंग होते है डबल्ट्रेलिंग आपका जो डेटा होता है वो एक सिंगल लाइन में होता है मतलब कि आपका डेटा किसी नहीं है और उसको मतलब एक लाइन में सारा कर सारा लेटा एक सब्सक्राइब को जोगी बट रिजल्ट जो होना चाहिए वो होना चाहिए लिए आपका स्ब्सक्राइब जो इए जो जुछ इम पूर इंग रिजल्ट्रेलिंग अग प्रहाँ मैं फुर्ट्रेलिंग प्रहाँ वो इन अंग श्रयब कि आपका लाइन भी एग बिदे लिगोंट प्सक्राइब है अपर संसे माल वकष दो बादो वक्ति बारिभिगे अपर देल्ट भी आपर देल्ट रिंगें था अपर देल्ट रिंग होता है यहां मेंृसया अद्ध रिमर्ट मात अबस्क्ट जो अपर देल्ट रिम्ट रद रुट्री लिख लेक तो उन सब के AND में लगता है ठीक है लिए इसे एक वेरीबल के लगता है जो की 1st वाला वेरीबल के लगता है उसके AND के लगता है g pray okay so this is double data now RJE104 वेरीबला के लिए सीक था ऑला वेरीबल्स के लिए इसेए लेपम्न कोई प्र में डालने टा को लेक लिए झाला है और बहुत सारे डेटा है आप इसको इस प्रेमे डाल सकते हैं जैसे कि आपने इस बहुत सारे डेटा है अगर आपने इस ओर्डर में डाला है इसको आपको इसको अरीज सरने के ज़र्वत नहीं पड़ती है यह कि बस आप डाल हो डेटा को यह डेटा डाल चुक है अब इस में क्या गन्या आप अपो चास्राने कि वैनुम्ण is अप्रेमे डेचर लेटा में देख डाले को यह शितने। here we go we got the id 101 102 103 and 104 name we have a sign here and the age and the weight and this is gender okay okay so you can see this हमने जो हमने जो code में जो data डाला था वो एक single line में डाला था छीक है यह हमने इसको run किया by using the two these symbols इन तोनों symbols का बहुत importance है this is called double trally इसको use करते ही आपका जो भी data है जो के एक single line में है वो आ जाएगा यहना sequence order छीक है आप कितना भी huge data में डाल सकते हो इसमें आपने कुछ ही और भी डाल जिया जैसे कि आपने supposed भी डाल जिया okay okay these types के आपने कुछ भी डाल जिया so when you run this code so you will get the sequentially data like this okay idea अगया new जो हमने भी बनाई है and this is gender and this is age and this is youth so this is about the double trally okay so hope you like this video what is the difference between the single trally and double trally यह generally आता है आपका introduce question और पूछे जाता है और जब आपका certification करने जाते होगे इसका तो उस चैंपी पूछा जाता है कि difference बता दीजिए single trally and double trally दो इस ता से questions होंगे maybe like this तो यह बता दिए कि हाँ पर क्या use होना चाहिए हम ऐसे वाले को use कहा करते हैं यह किसका symbol है इस type of questions so this is all about single trally and double trally hope you like this video and what we will do जितने में comment box में comment timing में वीडियो के रिलेवें जो students इनको भी जो इनसे वीडियो चाहिए वह comment box में comment करें जिनकी वीडियो पर सबसेदा लाइक हुए होंगे जिस वीडियो के लिए वही वीडियो हम create किया करेंगे यह करेंगे जो उस वीडियो को हम create करेंगे hope you like this video thank you so much for giving your precious time तेंक अच्छू